नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, हर कोई व्यक्ति आने वाले समय की जानकारी चाहता है कि कल का दिन मेरा कैसा होगा, आने वाला महीना मेरा कैसा होगा, आने वाला साल मेरा कैसा होगा। तो 2022 का सभी राशियों के लिए पूरे वर्ष भर का हमने राशिफल दिया। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल का हमने राशिफल दिया और अब हम मई का राशिफल देने जा रहे हैं और वो भी मकर राशि का। अब कृपया एक ध्यान दें, इस हमारे Shree Vashishth चैनल को आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि ज्योतिष से संबंधित, वास्तु से संबंधित और धर्म ग्रंथों से संबंधित बहुत सी वीडियो आपको प्राप्त हो सकें और उनसे आप जीवन में लाभ ले सकें, अपने जीवन के अंदर आप उतार सकें। तो आइए अब हम चलते हैं मकर राशि का राशिफल मई के महीने का। जो पहली तारीख है वो आपके लिए थोड़ी सी चिंताजनक है, ज्यादा नहीं है, लेकिन बस खाली मन अशांत रहेगा। 2, 3 और 4 तारीख ये आपके लिए श्रेष्ठ रहेंगी। पुत्र के लिए श्रेष्ठ होंगी, पढ़ाई करने वालों के लिए श्रेष्ठ होंगी, इंटरव्यू वालों के लिए श्रेष्ठ होंगी, साक्षात्कार वालों के लिए जो है श्रेष्ठ होंगी। यहां पर 5 और 6 तारीख ये थोड़ी सी विवादास्पद है, इसके अंदर अपनी सावधानी रखें, किसी प्रकार का कोई विवाद खड़ा ना हो जाए, कोई शत्रुता ना हो जाए, कोई भी इसमें आपको जो है उलझने ना हो जाए, उसके प्रति आपको सावधान रहना होगा। 7, 8, 9 तारीख ये आपके परिवार के लिए, पति पत्नी के लिए और प्रेमी और प्रेयसी के लिए, दो साझेदारों के लिए बहुत ही बढ़िया रहेगी। इसमें उनके मेल, संबंध, संपर्क ये बढ़ेंगे और माहौल अच्छा रहेगा। 10 और 11 तारीख ये आपके लिए अस्वस्थता को देने वाले हैं। एक तो इसमें यात्रा ना करें किसी भी प्रकार की, और इसमें स्वास्थ्य को जो है अपना ध्यान इसके अंदर रखें, स्वास्थ्य इसमें डगमगा सकता है। 12 और 13 तारीख, 14 और 15 तारीख, 16 और 17 तारीख, ये 6 दिन आपके लिए यात्राओं के हैं, धर्म के लिए हैं, लाभ के लिए हैं, राज्य कार्य के लिए हैं, अधिकारियों से मिलने के हैं, राजनेताओं से भी लाभ हो सकता है, पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति हो सकती है, पदोन्नति हो सकती है, नौकरी की प्राप्ति हो सकती है और चारों तरफ से लाभ का अवसर आपको प्राप्त हो सकता है।
लेकिन इसके आगे के जो 2 दिन हैं, 18 और 19 तारीख, उस समय पर अपने हाथ को दबा के रखें, खर्चा ना करें। आवश्यक खर्चे तो जरूरी हैं, वो तो होंगे ही होंगे, लेकिन किसी भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट या किसी को उधार देना, ऋण देना, कर्ज देना, ये जो है आप ना करें। इस समय का दिया हुआ पैसा आपका डूब सकता है, उलझनों में पड़ सकता है, विवाद में पड़ सकता है। और 20 और 21 तारीख, 22, 23, 24, 25, 26 तारीख, ये 7 दिन आपके घर के माहौल को बहुत ही सुंदर बनाने वाले हैं। इसके अंदर नृत्य गीत का आचरण, खुशियों का माहौल, उत्सव की प्राप्ति, धनागम, स्वास्थ्य, प्रसन्नता, मित्रों का सहयोग और भाइयों का सहयोग इसके अंदर आपको प्राप्त होगा। 25 और 26 तारीख तक मैं पहुंचा हूं। 27, 28 तारीख ये आपके लिए अच्छी रहेंगी, संतान के लिए अच्छी होंगी। और जिन्होंने परीक्षा दे रखी है उनका परिणाम अगर इस समय पर आना है तो वो भी उनके अनुकूल होगा। इस समय कोई एग्जाम दे रहे हैं तो वो भी आपके उनके परिणाम अनुकूल होंगे। कोई भी कंपटीशन कर रहे हैं, कोई भी इंटरव्यू दे रहे हैं तो उनके लिए भी ये दिन निर्धारित करके रखें, इसके अंदर ही आप इंटरव्यू दीजिएगा, उसके अंदर आपको लाभ होगा। और अब इसके बाद अगर हम चलते गए तो यहां पर जो है 29, 30 और 31 तारीख ये फिर आपके लिए विवादों की हो सकती है, तो उसके प्रति आप सावधान रहें। और अब मैं जो है इसके अंदर आपको बताने जा रहा हूं और अन्य ग्रहों का फल। शनि मकर राशि वालों के लिए द्वितीय स्थान के अंदर है और द्वितीय स्थान के अंदर बैठा हुआ शनि धन को बढ़ाएगा। इस महीने के अंदर धन को बढ़ाएगा, लेकिन इसकी दृष्टि जो जा रही है वो चौथे स्थान पर है। कोई भी भूमि, भवन, वाहन और माता से संबंधित कोई चिंता उत्पन्न हो सकती है, कोई परेशानी उत्पन्न हो सकती है। और ये शनि यहां पर बैठ करके इस प्रकार के फल दे सकते हैं। राहु भी आपके चौथे स्थान के अंदर बैठे हुए हैं और चौथा स्थान ये जो है किसी न किसी प्रकार से वही माता, भूमि, भवन, वाहन इनके लिए चिंताजनक रहेगा। माता का स्वास्थ्य इस समय पर खराब हो सकता है और भी किसी न किसी प्रकार का विवाद आपको हो सकता है। लेकिन बृहस्पति आपके तीसरे स्थान के अंदर बैठे हुए हैं और तीसरे स्थान में बैठे हुए बृहस्पति ये यहां पर जो है विजय को देने वाले हैं। किसी भी प्रकार का कोई उपद्रव पैदा हो जाए, किसी भी प्रकार का कोई विवाद पैदा हो जाए, लेकिन बृहस्पति उसको संभाल लेंगे। वहां पर आपको विजय जो है वो प्रदान कराएंगे। आपको के पद को, आपके प्रतिष्ठा को, भाइयों के साथ में मेल जोल को, मित्रताओं को, कोई नया मित्र इस समय पर आपके साथ में जुड़ सकता है। ये बृहस्पति यहां पर बैठ करके भाग्य को बढ़ाएंगे, लाभ को देने वाले होंगे। ये सारे परिणाम मैंने आपको जो है मई के महीने के लिए दिए। अब निवेदन ये है, आप फोन करते हैं, कभी भी कर देते हैं, ना दिन देखते हैं ना रात देखते हैं, हमेशा कोई कार्यालय में थोड़ी रहता है। तो इसलिए सुबह 10 बजे से लेकर के सायंकाल 6 बजे के बीच में फोन करें, और वही सज्जन फोन करें जिनके पास में आपकी जन्म की डिटेल है, जन्म तारीख है, महीना है, सन है, समय है और जन्म स्थान है। उनको कागज में नोट करके और उसके पश्चात आप इन नंबरों के ऊपर संपर्क करके और आप अपॉइंटमेंट लेकर के और आप लाभान्वित हो सकते हैं, अपनी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। ईश्वर से प्रार्थना करते हैं मई का महीना आपके लिए बहुत ही शुभ हो, मंगलमय हो।
दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से ज्योतिष, वास्तु, तंत्र मंत्र से संबंधित जानकारी हेतु हमारे YouTube channel Shri Vashisht को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल का बटन जरूर दबाएं।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगुलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि, राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। हमारी वेबसाइट है www.shrivashisht.com।